दोस्तों, स्वागत है मेरे चैनल civil bazzar में। और आज हम आपको बताएंगे ठेकेदारी में आप फ्रॉड से कैसे बचे रह सकते हैं। देखिए, ठेकेदारी में फ्रॉड से बचने का सबसे अच्छा तरीका है कि कभी भी आप पार्टनरशिप में ना आए। बहुत बार क्या क्या होता है कि लोग जो होते हैं व्यक्ति पे पैसा लगाते हैं। कभी भी रिस्क लेना हो तो डिपार्टमेंट पे रिस्क लीजिए, कभी भी कैसा भी रिस्क लेना हो तो डिपार्टमेंट पे रिस्क ले लीजिए, उसमें डूबा तो आपको कोई दिक्कत नहीं होगा। लेकिन एज ए दोस्त पे आप लीजिएगा तो आपको डूबा, पैसा डूबा तो डूबा, आपको टेंशन भी मिलेगा। दो तो इससे अच्छा बढ़िया है कि कभी भी आपको रिस्क लेना है ज़िंदगी में, अगर ठेकेदारी के ऊपर आपको आजमाना ही हाथ कि आपका कैसा बैठ रहा है, तो डिपार्टमेंट के ऊपर रिस्क लीजिए, पूरा रिस्क लीजिए जितना आपको रिस्क लेना है। और बहुत कोई लोग होते हैं कि लाइसेंस ही नहीं बनाते हैं, लाइसेंस दूसरों के लाइसेंस पे लेकर के सोचते हैं काम कर ले, तो ऐसा बिल्कुल भी ना करें। कब किस व्यक्ति का क्या पलट जाए कोई जान नहीं जानता है। कभी भी बनाए, बहुत से लोग बोलते हैं हैसियत प्रमाण पत्र, वर्क एक्सपीरियंस, बैंक सॉल्वेंसी, ये सारा चीज़ की दिक्कत होता है, तो उसका अरेंजमेंट करें, मेहनत करें, थोड़ा लेट होगा लेकिन खुद से करें। लेकिन जिस दिन आप मान के चलिए दूसरे के पेपर से कीजने की कोशिश कीजिएगा, उस दिन आपको अच्छा खासा नुकसान लगेगा, आपको टेंशन भी मिलेगा, पैसे का भी नुकसान रहेगा, काम में भी अच्छा नहीं लगेगा। लेकिन आपके जिस दिन आपको आपके पेपर से रहेगा उस दिन आपको संतुष्ट रहेगा कि देर आज नहीं, एक महीना नहीं, सात महीना सही, आपको पेमेंट आपके अकाउंट में आएगा, आपको टेंशन फ्री रहिएगा। तो जब भी करना है तो अपने पैसे से कीजिए, लेट से कीजिए, लेकिन शुरुआत में आप खुद से कीजिए। अगर बहुत विश्वास का पात्र है, जैसे आपके घर का रिलेटिव है, कुछ ये है, तब जाके करें। लेकिन बैंक अकाउंट दे, उसमें आपका उसका जैसे बैंक अकाउंट दे रहे हैं तो उसमें आपका आप पैसा उसे निकासी कर सके, उसका लॉगिन अथॉरिटी ले करके रखे, जिसे भविष्य में अगर पैसा आया तो आप उसे निकाल सके, नहीं तो अच्छा खासा पैसा डूब सकता है। क्या होता है कि बहुत बार लोग सोचते हैं कि चलिए रिस्क, ये तो रिस्क का कहीं गेम है, रिस्क लिया जाए। तो रिस्क लेना ही है तो ठेकेदारी के ऊपर रिस्क लीजिए और डिपार्टमेंट के ऊपर रिस्क लीजिए। कहीं जब मान के चलिए नया डिपार्टमेंट बनाना है तो उसमें रिस्क ले लीजिए, मान के चलिए वो डूबा भी तो समझिए वो सरकार को आपने दे दिया। लेकिन अगर ऐसे में आपको डूबेगा तो लगेगा कि आपका दोस्त खा रहा है, आपको धोखा देके खा रहा है, थोड़ा टेंशन होगा। इसलिए कभी भी रिस्क व्यक्ति पे मत लीजिए। और इंसान का दिमाग कब घूम जाए कोई गारंटी नहीं है। लेकिन डिपार्टमेंट में क्या रहेगा कि एग्रीमेंट रहेगा, आपको अगर नहीं भी दिया तो आप केस लड़ सकते हैं। तो कभी भी ठेकेदारी करने का सोच रहे हैं या ठेकेदारी में ठेका करने का आगे का बढ़ने का सोच रहे हैं तो इन सब बातों का ध्यान रखें दोस्तों। बहुत सारे लोग हैं जो इसी साथ सारे चीज़ों को करके दूसरों के साथ मिलके पार्टनरशिप में करके अच्छा खासा नुकसान कर बैठते हैं। उसके बाद सोचते हैं कि ठेकेदारी सही नहीं है या ठेकेदारी में काफ़ी नुकसान होता है, और जो उसका पार्टनर है उसे बताता भी नहीं है अच्छे से कि कैसे उसमें फ़ायदा होगा, और क्या उसका बेनिफिट है। प्लस क्या क्या होता है कि रोडों का मेंटेनेंस रहता है जो पाँच साल दस साल तक चलता है या फिर दो तीन चार पाँच साल। तो पाँच साल तक सोचिए आपका रिलेशन उस व्यक्ति के साथ कैसा रहेगा। जब भी दो थाली रहते हैं तो वो आपस में लड़ते ही हैं या बचते ही हैं। तो मान के चलिए जिस दिन आपसे अलग हो गए तो पाँच साल बाद जब पैसा आएगा मेंटेनेंस का या कुछ कभी या कुछ कोई सा भी पैसा आएगा, सिक्योरिटी डिपॉजिट भी पाँच साल के लिए कभी कभी तक जमा रहता है, तो वो तो पैसा वो आपको उसमें से नहीं देगा। बहुत ईमानदार ही होगा या आपने एग्रीमेंट बनाया होगा तो ही जाके आपको देगा। बहुत से सारे ऐसी चीज़ें हैं जो उसी व्यक्ति को भी, जैसे जीएसटी भरना, ये कुछ बहुत सारी चीज़ें होती हैं जो उसके ऊपर भी आता है। जो अगर लाइसेंस है तो मेन देखिए आप ऐसे व्यक्ति को अगर बनाने जा रहे हैं तो उसके आप आप पे हंड्रेड परसेंट हो, उसके बाद भी आपका कोई गारंटी नहीं है, क्योंकि इसमें पाँच साल लगेगा, दस साल लगेगा, पंद्रह साल लगेगा, कब तक आपका काम चल रहा है, कब तक आपका ये चल रहा है, ये आपको देखना होगा, कोई गारंटी नहीं है। इसलिए मैं कहूँगा कि शुरुआत में जब आप रिस्क लेने जाएँ तो अकेले लीजिए। पैसा अगर लेट हो रहा है तो पैसा पैसा कीजिए, इकट्ठा कीजिए, वर्क एक्सपीरियंस बनाइए, दूसरे के नाम से बच के रहिए, कोशिश कीजिए कि दूसरे से नाम, इससे क्या होगा कि दूसरे नाम से बनाने से आपका उस व्यक्ति से अच्छा चल रहा रिश्ता भी टूट जाएगा, वो भी टेंशन में रहेगा, आप भी टेंशन में रहिएगा। हो सके वो ना मारे, लेकिन फिर भी वो सोचेगा कि आप उसके पैसा का दूसरा दोहन कर रहे हैं और वो भी उसको भी लगेगा कि आप उसके पैसा का दोहन कर रहे हैं, या बीच में कोई मीडिएटर आ गया जो दोनों को भड़काने का काम करेगा, तब तो आपका आपका भी इधर का पैसा डूबेगा, उधर का भी पैसा डूबेगा। तो इस तरह से ठेकेदारों को सबसे ज़्यादा नुकसान लगता है। और जो दूसरी तरफ से नुकसान लगता है, जैसे साइड से चोरी हो गया, मटेरियल चोरी हो गया, तो ये तो नुकसान तो चलिए हर ठेकेदार को लगता रहता है। और बहुत बार क्या होता है कि ठेकेदार से पैसा कुछ कमाने के लोग लगे रहते हैं, कुछ जो सा ड्राइवर, कोई रोलर ड्राइवर, कोई तेल के थ्रू, कोई कुछ ना कुछ इधर उधर से लगे रहते हैं, और ऐसे में अच्छा खासा नुकसान होता है। लेकिन ये नुकसान को फिर भी आप एक्टिव रहने से आपको भरपाई किया जा सकता है और आपको इसमें ज़्यादा नुकसान नहीं होगा। लेकिन अगर आप सोच रहे हैं कि ठेकेदारी में आप दूसरे के साथ पैसा में उसको दे करके आप बना लें, तो आपको जानते ही आप बहुत ज़्यादा रिस्क, बहुत ज़्यादा टेंशन होगा। आप इस टेंशन को उबारने में काफ़ी टाइम लगेगा। इसलिए बढ़िया है कि कभी आप दूसरे के ऊपर ट्रस्ट ना करें, व्यक्ति के ऊपर ट्रस्ट ना करें बिल्कुल भी। आपका पैसा फंसा के रख लेगा तो फिर आपके, आपको ये भी, आप जब अपने काम के ऊपर भी काम कीजिएगा, अपने फार्म के ऊपर, तो, तो दूसरे व्यक्ति के ट्रस्ट करना मुश्किल हो जाएगा। तो ऐसे में आपका काम चलना बहुत मुश्किल हो जाएगा। और ऐसे में क्या होता है कि आपका जब पैसा डूब जाएगा तो बहुत सारे लोग आपको बोलेंगे कि ठेकेदारी सही नहीं है और इसमें काम मत कीजिए, मैंने बता रहा था ठेकेदारी ये है वो है, और आपको लगेगा कि यार सही में ठेकेदारी में बहुत ज़्यादा लॉस चला गया है, और मान के चलिए नहीं भी गया है तो शुरुआत में आपका पैसा अच्छा खासा डूब गया, फिर उसमें पैसा लगाने के लिए आपका हिम्मत नहीं रहेगा कि ठेकेदारी में पैसा लगाए, और पैसा लगा भी दिए तो बहुत ज़्यादा चांसेस है कि जल्दी ठेकेदारी शुरुआत पकड़ता नहीं है, और पकड़ता है तब जाके आपको छोड़ेगा नहीं। तो ज़रूरी है मेंटेन बना करके रखना। तो अच्छा पैसा पैसा जमा करिए, अपने से कीजिए, और शुरुआत अपने से करने के बाद सब चीज़ समझ जाए, जब आपको पता चल जाए तब उसके बाद अगर कोई पार्टनरशिप लगे कि इसके अकॉर्डिंग चल सकता है तो अभी चलाइए। मेरा ख्याल रहेगा कि आप पार्टनरशिप में ना चलें शुरुआत में, शुरुआत में खुद से करें, अकेले दम अपने दम पे करें, जो नुकसान आप सही है, जो फ़ायदा आप लीजिए और उसके हिसाब से कीजिए। देखिए आपका अच्छा खासा ठेकेदारी अगर चलेगा। दोस्तों इसी तरह के वीडियोज़ मैं अपने चैनल पर डालता रहता हूँ, चैनल को लाइक सब्सक्राइब जरूर करें। मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।